Hello friends, welcome back to my channel Nitu's cooking hub. आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ चिकन पकौड़े की रेसिपी। पकौड़े तो आपने कई बार बनाए होंगे, लेकिन आप अगर मेरे बनाए हुए तरीके से बनाएंगे तो अंदर से एकदम जूसी और ऊपर से एकदम क्रिस्पी बनेंगे। तो आइए चिकन पकौड़े को बनाते हैं। चिकन पकौड़ा बनाने के लिए यहाँ पे मैंने पाँच सौ ग्राम ये बोनलेस चिकन लिया है, जो कि ब्रेस्ट की पीसेज है, और मैंने इसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट किया है। तो टुकड़े आप अपने हिसाब से बड़े या छोटे रख सकते हैं। और यहाँ पे मैंने इसमें अभी ऐड किया है दो बड़े चम्मच दही। दही आप कोई भी जो भी आपके घर में अवेलेबल है वो यूज कर सकते हैं। साथ में मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ आधी छोटी चम्मच काला नमक, आधी छोटी चम्मच सादा नमक, एक छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स और एक छोटी चम्मच मैं यहाँ पे तीखी वाली लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ। अगर चिली फ्लेक्स आपके पास नहीं है तो लाल मिर्च पाउडर ही बढ़ा दें। और एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी ऐड किया है और एक छोटी चम्मच चाट मसाला, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर भी ऐड किया है मैंने। साथ में मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे लिया है चिकन मसाला। अगर आपके पास नहीं है तो मीट मसाला है तो वो भी डाल सकते हैं या आप स्किप भी कर सकते हैं। एक मुट्ठी भर के हरा धनिया ऐड किया है मैंने। और अभी हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो हम इसे कुछ देर तक मिक्स करेंगे ताकि मसाले अंदर तक जाएं। और यहाँ पे मैंने इसे एक से दो मिनट तक ऐसे ही मिक्स किया है और ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो इस टाइम पे मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ इसमें एक बड़ा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए। आप चाहे तो कलर का यूज भी कर सकते हैं। अगर आपके पास काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, आ, लेकिन इसे डालने से इसका कलर काफ़ी अच्छा आया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, लेकिन टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा। और अभी मैंने यहाँ पे लिया है एक बाउल। बाउल में मैंने यहाँ पे ऐड किया है अभी एक अंडा। अंडे को हम अच्छे से फेंट लेंगे। और अभी मैंने इसमें ऐड किया है एक चौथाई चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर। और बस हम इसे फिर से एक बार मिक्स कर लेंगे। और अभी इसे एक साइड पे रख दे फ्रेंड्स। और यहाँ पे मैंने लिया एक मिक्सर पॉट, इसमें चार से पाँच ब्रेड ली है। इसे छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ के मैंने डाल दिया है मिक्सर पॉट में और इसे ग्राइंड कर लें। और ये हमारा ब्रेड क्रम्स रेडी है।
और यहाँ पे चिकन को रखे हुए भी पंद्रह मिनट हो चुके हैं, अंडा भी हमारा मिक्स हो चुका है। तो ये चिकन के जो टुकड़े हैं उसे मैंने अंडे में ऐसे डिप किया है। इसे बहुत अच्छी सी कोटिंग हो जाएगी आपके चिकन पे। आप देख सकते हैं कि बिल्कुल भी मसाला नहीं निकला है चिकन के ऊपर से। और अभी इसे ब्रेड क्रम्स पे डाल के अच्छे से ऐसे घुमाते हुए कोट कर ले। तो इसी तरह से हम सारे चिकन के पीसेज को अंडे में डिप करके ब्रेड क्रम्ब से कोट करके एक तरफ रख लेंगे। इस तरह से अगर आप कोट करके पकौड़े बनाएंगे तो बिल्कुल भी एक्स्ट्रा ऑयल एब्जॉर्ब नहीं होता है पकौड़े में और ना ही इसके मसाले निकलते हैं ऑयल में। तो यहाँ पे ये सारे पकौड़े को मैंने रेडी कर लिया है और अभी हम करेंगे इसे फ्राई। फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे ऑयल डाल दिया था गर्म होने के लिए और ऑयल को हमें मीडियम गर्म ही करना है क्योंकि चिकन को हमें अंदर तक पकाना है। लेकिन जब आप पकौड़े को ऑयल में डालें तो अभी कुछ देर इसे ऐसे ही रहने दें, थोड़ी देर इसे सेट होने दें, उसके बाद ही हम इसे पलटेंगे। तो एक एक करके मैंने बहुत सारे पकौड़े ऐड किए हैं जितनी एक बार में आ सके कढ़ाई में। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें झाग आ रही है क्योंकि हमने अंडे डाले हैं इसके वजह से। तो अभी ये थोड़ी देर में सेट हो चुकी है तो हम इसे पलट देंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कोटिंग बिल्कुल भी नहीं निकल रही है। तो ऐसे ही मीडियम फ्लेम पे हम इसे उलटते पलटते हुए फ्राई करेंगे ताकि हमारा चिकन वो अंदर तक अच्छे से पक जाए। और यहाँ पे मैंने इसे पाँच से छः मिनट फ्राई किया है और कलर भी बहुत सुंदर सा आ चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो अभी हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। बिल्कुल भी इसे आपको टिश्यू पे निकालने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड, आप देख सकते हैं बिल्कुल भी एक्स्ट्रा ऑयल एब्जॉर्ब नहीं है, इसके ऊपर बिल्कुल ऑयल ही नहीं लग रहा है। तो इस तरह से ये हमारा चिकन पकौड़ा पूरी तरह से रेडी है। बाकी के पकौड़े को भी मैंने इसी तरह से तल लिया है। और यहाँ पे आप देखें फ्रेंड्स, ये अंदर से कितनी अच्छी पकी हुई है, एकदम अंदर से जूसी है और ऊपर से एकदम क्रिस्पी है। तो यहाँ पे मैंने इसे हरे धनिया की चटनी और प्याज के साथ सर्व किया है। तो आप इस चिकन पकौड़े की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.